नमस्कार गुद्लग टिप्स में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ मनीशा दोस्तों रोज बदलता है देन और साथी में बदलती है आपकी ग्रहों की दशा महादशा ये महादशा रोज क्या क्या नया लेकर आती है आपके लिए आज आपका दिन कितना अच्छा जाने वाला है क्या लाब दिलाने वाला है साथी में बताएंगे रोज मर्रा की परिशानियों से बचने की कुछ आसान से टिप्स और पावर मंत्र भी आपके अपने कारेक्राम गुद्लग टिप्स में दर्शे को आज भी जानेंगे कि क्या कहता है आज का आपका राशी फल और साथ ही में निकालेंगे आपकी परिशानियों के हल ये बताने और निकालने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौझूद है जाने माने जोतिश आचार्या पंडित वुके शास्त्री जी सबसे पहले पंडित जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका जैशी किष्णा जैमाता की जैशी तो दोस्तो पंडित जी आपको बताएंगे आपकी परिशानियों और मुश्किलों से निकलने का हद कुछ बहतरीन से उपायों के साथ तो अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारा नंबर आपके लिए टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है और जैसा कि आप सब जानते हैं कॉल करने के साथ साथ आपको हमें बता रहा है आपका डाम, आपके जन की तारीक, जन का समय और साथ ही में जन का स्थान भी तो दोस्तो देर किस बात की है जल्दी से अपना फून उठाईए और हमें कॉल कीजिए लेकिन आईए सबसे पहले जान लेते हैं आपके सितारों की हाल और तारों की चाल पूल्लक्टिप कारकम के सभी दश्कों पर जबवान शीहरी का मावगला मुखी का आशिरवाद और कपया दस्ट्रिय हमेशा बनी रहे आप सभी का कल्यान हो आईए जानते हैं कि कैसी रहेगी आज के दिन आपके सितारों की चाल आज के दिन को शुब बनाने के लिए आपको क्या करना है और क्या नहीं करना इन सब पे चर्चक लेए साथ ही साथ जानेंगे कि ऐसा पॉल मंतर जो दूर करेगा आपके जीवन में चाया हुआ अंदेरा तो कारकम की शुरुआत करते हैं आज के दैनिक राशी फल के साथ में प्रतम जो राशी है मेश राशी मेश राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज कुछ जरूरी काम के रुख जाने से आज आपका जो मन है वो थोड़ा चिंता अगस्त रह सकता है और इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं जैसे कि अपने ही लोगों का आज आज आपको रूखा वेवार देखने को मिल सकता है या आपका कोई विश्वाश पात मित्र है वो आपसे बेरुखी दिखा सकता है शाम तक निश्चित और पर कुछ बदलाव आ जाएगा और हालाद भी सुधरते वे नज़राएंगे आज के दिन की सफलता के लिए सरसो के तेल का दीपक जलाकर बजरंग बाट का पाट करिएगा दिन अच्छा गुजरेगा अगली जो राशी होई विश्व राशी विश्व राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आपकी केरियर में कुछ बदलाव या फिर बदल आज हो सकता है आज आपको अपने काम करने की तरीके को इतना सहे जोर इतना सरल बनाना है कि आगे चलकर आपको उसका फाइदा वश्व मिल सके आज के दिन की सफलता के लिए किसी आना भायश्व में दवाईयों का दाना वश्य कीजेगा निश्व तोर पे दिन अच्छा गुजरेगा आज के दिन की सफलता के लिए गणीश मंदिर में या भावान गणेशी को दुर्वा चड़ा कर दिन की शुरुवात करेगा निश्व तोर पे पूरा दिन अच्छा गुजरेगा तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपकी दिन में खुशियां बस यूँ ही बनी रहें तो आपको ये तिल्श जरूर अपनाने हैं पंड़ी आगे बढ़ने से पहरे महावीर जी सवाल करेंगे पचीस नौन सेवन्टी टू जन तारीक है और सुबह चार बजे का इनका जन है सीकर से है ये बहुत-बहुत स्वागत है आपका महावीर जी आप सवाल पूछ सकते हैं पंड़ी जी पूछिए महावीर जी पंड़ी जी ये कह रहे थे कि इनके काम बंते-बंते बिगड़ जाते हैं तो उसका क्या कारण है और क्या उपाए उनको देए देखिए महावीर जी सबसे पहली बात तो यह है कि इस वक्त आपको मंगल की मादर्शा राहू का अंतर चल रहा है राहू का काम ही अर्चने ल 2015 तक 15 सप्टेंबर सन 2015 को यह समय खत्म होगा तत परशाथ में निश्य तोर पे आपके कारे शेतर में आपको तरक्य 29 सभी देखने को मिलेगी दूसरी जो समस्या है वो यह समस्या है कि आपके भाग्यस्तान का जो स्वामी है वो है मंगल वह आपकी जनम कुर्णी में अस्त अस्त होने का मतलब जैसे सुर्य भगवान अस्तरतेंगर में रोशनी सब खतम हो जाती है तो यदि आप चाहते हैं कि आपके हर कारे में आपको पून रूप से भाग्य का साथ मिले तो आपको एक मुंगा रत नाता है तिकोना मुंगा सवाच्छे रती का चांदी में अनाम पश्नी का उग्री में मंगलवार के दिन आपको धाल करना नेमित रूप से आपको अरमान जी के अरादना अवश्य करना है और उसके अलावा ज़्या यदि आफ व्यपार में हैं क्योंकि आपके व्यपार लाब के घर का स्वामी और धन्पं का स्वामी बुद्ध है वो भ से छोटी उगली में धारंग करके रखना है और हर बुदुवार को गव सेवा आपको अवश्य करनी है निश्यत तौल पे सरल से उपाए आपके जीवन में छाया अंदेरे को दूर कर सकते हैं जी महावीर जी उमीद करते हैं कि आपको आपके मन चाहे गुर्लक टिप्स मिल गये हैं पंडी जी अगली कॉलर टिंकी जी है जैसलमेज 666, 76 इनकी जन्ध तारीग है और रात के 11 से 12 के बीच में इनका जन्ध है जी टिंकी जी स्वागत है आपका सवाल पूछिये गज्यक्न से 12 की मैं आपकर ओर आपके और क्वोम किया था उस तेमा आपने मेरा कन्य रासी वता लेकिन मेरा रासी का जो नाम होता है वो गाशिच से है निस डॉली जो तारीक आप बता रहे हैं उस तारीक पर तो कन्या राशी ही का चंद्रमा है अब उसको बदल तो नहीं सकता उसको करक में कैसे कर सकता हूं जो है वो यह है थो हो सकता है कि जो आपकी जनम कुड़ी आपकी जो बनीवी हो उस जनम कुड़ी के अंदर अगर उसको किसी योग्याचारे के उसमें वहां पर आप उसको विशलेशन करवाएं तो वो उससे तारीक को करेक्ट कर सकते हैं तिथी और उसका चेक कर वा से आपको पता पढ़ जाएगा क्योंकि जो आप तारीक बोल रहे हैं उसमें तो कन्या राशी है जी दर्शक वाप अप्ती परेशानिया हम तक मेल के जरे भी पौचा सकते हैं अगर आपका कॉल नहीं लग रहा है तो पंडी जी आज का मेल करते हैं मोहिच जी 31 1094 जन तारीक ह इनका जन है 31 1094 सुभा के पांच बच के पांच मिनट जी पंडी जी लिखते हैं कि इनके पास सब कुछ है लेकिन उसके बावजो देने खुशी महसूस नहीं होती है आपका आश्रवाद चाहते हैं बिटा आपकी जनम कुल्ली में वैसे अगर हम देखें बोद उच्छी का हो के बैठाएं बहुत आप ब्रिलिंट रहेंगे लेकिन दो चीजे हैं एक तो भगवान सूर्य आपकी जनम कुल्ली में नीच का है दूसरा जो है वो मंगल आपकी जनम कुल्ली में नीच का है दो जो ग्रह नीच के हो जाए तो नेचुरल है कि वो नकारात्मक परिना मिलने लगते हैं। भगवान सूर्य तो प्रत्यक्ष में दिखते हुए देवता है, यश्व, भभव, मान, किर्थी, यह सब प्रदान करने वाले जो देवता हैं, वो भगवान सूर्य है। और वो ही जनम कुड़ी में नीच के होके बेर गए। और अभी आपको फिलाल जो है शुक्र की मादशा चल रही है और उसमें भी बुद्ध का अंतर चल रहा है। नेमित रूप से भगवान विश्च्णू की अराधना पवर्ष्य करिए। नेमित रुप से जैदी हो सके तो विपल के व्रेक्श के नीचे जाके वाँपे बीपल के व्रेक्श को जलसे सीचे、 एगई का दीपक लगाएए परिकरमा करिए। निश्थ दोर पे भवगवान विष्णू के साथ साथ माल लक्ष्मी का आशिरवाद आपको प्राप्त होगा और उसके साथ में जो मन का सुख है बिल्ले ही होते हैं बिटा जिनको मन का सुख मिलता है धन से सुख नहीं मिलता है मन का सुख तो बिल्ले लोगों को मिलता है अपना विश्वाश भगवान के पर बनाए रखे हैं व्रगवान विश्णू की अराधना करिये निश्यत तोर पे मन आपका प्रसंद रहेगा और तमाम सुख आपको जीवन में प्राप्त होंगे हमारा शुबार शुर्वाद आपके साथ पणने जी अगली कॉलर सर्ला जी है अपने बेटे तेज सिंग के लिए आपसे सवाल करेंगी 9 जनवरी 83 जन तारिक है 9 1 83 दो पहर के 1 बच के 25 मिनुट का बेटे का जन्व है जी सवाल पूछेसलाजी जी पूछेसलाजी सर्लाजी आपकी आवास आ रहे हिए आप टीवी के वॉल्यूम देमें कर लीлов एक सवाल जे prescribed नवस्कार सब जैसी किश्ना आपके बात हूली है मैं भुलेह। बोली आज आज आपकी समस्रा का समाधन करेंगे बताएं बिलकुल देखिये इह पुगः सारे काम कर लिये दिया इस बच्चे का एक बहुत नकारातमक समय चल रहा है इस बच्चे का कब से चल रहा है जुलाई 2013 से हैं भी तो फिलाल बुद्ध की मादशा और राहु का अंतर ये खतम होगा 26 जनवरी सन 2016 को कब 26 जनवरी सन 2016 को राहु का काम जो है वो सिर्फ रुकाउटे लेके आना है अर्चने लेके आना है और साथ साथ में इस बच्चे को नवंबर से शनी की साड़े साथी और शुरू हो चुकी ये कहीं न कहीं राहु और शनी के जो अशुप परिणाम है वो इस बच्चे के काम में अर्चने डाल रहे हैं कुछ उपाए मैंने आपको पहले भी बताए है शनी की साड़े साथी के लिए एक लोय का छला मध्यमा उंगली में इस बच्चे को धारन करवा के रखी सुरियास्त के पश्यात में दूद, दई, चावल जैसे सफेद चीजों का सेवन बंद करवा दीजिए उसके साथ साथ में इस बच्चे को बोलेगा कि हर रईवार को भिरुजे के मंदिर में जाए दाल की कचोरी, दई और इमर्ती या एक काम करिए ग्यारा, एक्किस, इक्यावन आप सफेद उड़त की डाल के बड़े बना लीजिये हर बड़े पे एक-एक लौग लगा के बड़े जो बनाएंगे उसमें नमक मिरच नहीं डालेंगे हर बड़े पेक एक लॉंग लगा के आपके वाँ पुशकर में पानी खूब है वहाँ पे जाके बच्चे को बुले कि रईवार को मचलियों को खिला इस प्रार्थना के साथ में कि मेरे आर्थिक शारीरिक मांसे एक विवाईक जीवन में भी अर्चने हैं रुकावटे हैं उन सबसे मुक्ति मिले ये संडे संडे कम से कम चार से पांस संडे करवाई है निश्यत तोर पे इन सरल से उपाय से पायदा होगा चले इन गुर्लक टिप्स के साथ ही आगे बढ़ेंगे और जानेंगे क्या कुछ खास है करक सिंग और कन्या राशी में आज आपके लिए करक राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज अनेक प्रकार की योजनाओं पर एक साथ विजय पाना कठिन होगा शुती और स्मती तता ग्यान बंडार से ही आप आज दनी बन सकते हैं आज के दिन की सफलता के लिए भगवान शिव की अरादना करके दिन की शुरुवात करेगा निश्य तोर पर दिन अच्छा गुजरेगा अगली जो राशी हुए सिंग राशी वाले जो हमारे दशक है जो भी कारे आज आप उत्सा पूरुवक करेंगे उसी में आज आपको सफलता प्राप्त होगी आज के दिन जो भी काम करें उसमें अपना आत्म श्वाश सेल्फ कॉन्फिडेंस बनाए रखें वैपार में लाब होगा आज के दिन की सफलता के लिए अपने किसी भी कारे में जूट नहीं बोलने का संकल्प करके दिन की शुरुवात करिएगा पुरा दिन अच्छा गुज़रेगा अगली जो राशी हुए कन्या राशी कन्या राशी वाले जह हमारे दशक है कामकाज के लिहाज से आज एक सकारात्मक और मन माफिक दिन साबित हो सकता है और यदि आपके मन में भविश्य को लेकर कोई आशंका है तो उसे छोड़ दीजी आज के दिन की सफलता के लिए मात तुलसी जी का सेवन करके दिन की शुरुवात करेगा पुरा दिन आपका अच्छा गुश्रेगा दर्शकों पन्दी जी आपका आपके राशी के अनुसार गुर्लक्तिप्स देते हुए चले जा रहे है पंदी जी आगे बढ़ने से पहले कॉलर लेना चाहेंगे कैलाश है 6.883 जन तारीक है और शाम के 7.05 बजे का इंका जन है 6.883 और शाम के 7.05 बजे जी सवाल पूछी कैलाश जी पंदी जी नमस्ते पंदी जी वह द्वाब नहीं लग रहे हैं पंदी जी और उसमें भी शनी का अंतर चल रहा है शनी आपकी जर्म कुली में उच्छ का होके बैठा है लेकिन कहीं न कहीं आपकी जर्म कुली में नोकरी व्यपार के शेतिर का जो स्वामी है वो है मंगल वो नीच का है कोई ग्रहन नीच का हो जाता है तो नकारात्मक पढ़नाम देता ह नो डाउट आपके पास में भविश्य में खूब धन संपती रहेगी दो चीजे हैं एक तो चुकि चंदमा राहू का ग्रहन योग ज्वादश भाव में बैठा है कोट, कचरी, अपमान, अपियश से बचिएगा शेर मार्केट से सम्मंदित कोई काम नहीं करना है पैसो के लेंदिन से सम्मंदित कोई काम नहीं करना है ब्याज बट्टे से सम्मंदित कोई भी काम नहीं करना है जुवा, सटा, लाटरी, इन से सम्मंदित कोई काम नहीं करना है लोहे से सम्मंदित कोई काम करते हैं तो निशित तोर पे आपको फायदा होता है उसके साथ साथ में चूकि आपका जो समय है इस वर्ष सन 2015 मही के परशाथ में समय अच्छा आ रहा है तो नोकरी में तो निशित तोर पर हैस्तिरता का ही सामना करना पड़ेगा नेमित रुप से हनमान जी के अराधन आवश्य करिए अपने वैपार के बारे में सोची स्वेम का वैपार करिये आपको ज़्यादा लाब प्रता लोगा दर्शेकों यारू केंगे छोटे से ब्रेक के लिए लेकिन आगे भी आपकी परिशानियों को सुलजाएंगे और बताएंगे क्या खास है आज के दिन में आपके लिए, कहीं मत जाईएगा ब्रेक के बाद आप सभी का फिर्से स्वागत हैं एक बाद फिर से आगे बढ़ेंगे देनिक राशी फल के साथ शुरू करेंगे तुला व्रिश्चिक और धरू से तुला राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज का जो दिन हैं, आपको काफी फायदेमन साबित हो सकता है बिजनेस में जोखिम उठाने का नतीजा आज आपको लाबगारी साबित हो सकता है ध्यान रखेगा अपनी सोच को, नकारात्मक नहीं बनाना है, थोड़ा धैरे बनाये रखना है, सब आज का दिन अच्छा रहेगा आज के दिन की सफलता के लिए किसी छोटी करना है कि चरन शुकर दिन की शिरुवात कीजेगा अगली जो राशी वह है व्रश्यक राशी, व्रश्यक राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज आपका दिन बहुत अच्छा भी देगा धनलाप के योग हैं, आज के दिन आपका जो उत्सा है, पराक्रम हैं, वो काफी बढ़ चट कर रहेगा और आपको अपने भाग्यों देखे संकेद भी आज मिल दे लगेंगे, आज के दिन की सफलता के लिए पक्षियों के लिए पीने के पानी की व्यवस्ता अवश्यक कीजेगा अगली जो राशी वो है धनू राशी, धनू राशी वारे जो हमारे दशक है, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा financially जो है वो आज का दिन काफी strong है दिन भर आपके मौके मिलेंगे इसलिए आज आपको दिन भर कारे करते रहना है कारशील बने रहना है आज के दिन की सफलता के लिए अपने माता पिता के चरण छूकर दिन की शुरुआत करेगा का निश्य तोर पे पुरा जदिन है वह आपका अच्छा मुझे जी पंड़ जी हमेशा की तरह अंतिम राश्यों से पहले कॉलर लेंगे रादेशाम जी अपनी पत्नी चंद्रकला के लिए आपसे सवाल करेंगे 21.12.61 दोपर के बारा बजे रादेशाम जी स्वागत है आपका सवाल पूछे प्रणाम साब जेशी कृष्णा स्वास्त ठीक नहीं रहता है साब और बच्चों के भविशी के बारे में पूछना चाहती है देखे आपकी जनम कृली से इस वक्त अभी शनी की मादशार राहू का अंतर चल रहा है जो अगस्त 2017 तक रहेगा अगस्त 2017 तक और शनी की मादशार राहू का अंतर का मतलब ही यही है कि कहीं न कहीं स्वास्त में उतार चड़ाओ mean दू-तीन सरल से उपाय मैं आपको बता देता हूं एक तो रात को सोते समय आपको अपने सिरहाने के पास में बिस्तर के पास में जव और जवार, जव जो पूजा में काम में लेते हैं और जवार जो पक्षियों को खिलाते हैं जव जवार मिक्स करके एक दो मुठी अपने सिरहने के पास में कटोरी में रख दीजे और सुबे उसको पक्षियों को खिलाना शुरू करिए 40 दिन आपको लगातार ये काम करना है दूसरा आपको नेमित रूप से माह तुलसी जी की आरादना करनी है और तुलसी जी की परिक्रमा करनी है घी का दिपक जलाना है और जिस बिस्तर पे आप सोते हैं, उस बिस्तर में बैठके कभी आपको खाना नहीं खाना है और पश्यम दिशा में सिर करके नहीं सोना है, अपना सिर या तो दक्षिन में रखेंगे, या पूरब में रखेंगा जी पंड़ी जी धेरो मेल आते हैं एक और मेल आज हम लेंगे राजकुमार जी का मेल है ये 26-2-75 जन तारीक है और सुभा के डेज बजे का इनका जन है पंड़ी जी कहते हैं कि बहुत ज्यादा परिशान है इन्हें समझ नहीं आ रहा है क्या काम करना चाहिए और साथी में अपने भविश्य के बारे में भी आपसे उपाए चाहते हैं देखे भी आप पर्षान होने जीसी तो कोई बात नहीं है चुकि मंगल जनम कुड़ी में उच्छिका होके बैठाए और शुकρο भी आपकी जनम कुड़ी में उच्छिका होके बैठाए आपके जो हैं डिसीजन उसमें फ्लक्ट्वेशन कर देता है तो ये कही न कही बड़ा कारण बन जाता है कि आप निर्ने नहीं कर पाते हैं यदि आप निर्ने सही तरीके से करने लगेंगे तो निशित तोर पे आपके जीवन में आपको सफलता प्राप्त होनी शुरू हो जाएगे एक गोमेदरत नाता है वो सवा पांच रत्ती का चांदी में मध्यमा उंगली में आपको रहिवार के दिन आपको धारन करना है और नेमित रुप से वगवान सूरे के अरादना करनी है ये सरल से उपाय आपके जीवन में परिवर्तन ला सकते है जी पंदी जी सी दौरान कॉलर जूट चुकी है गुद्डु जी हमारे सा चार छे ऐटी सेवन इनकी जन तारीक है और सुबह के सवाच शे बजए का इनका जन है चार छे-एटी सेवन सुपर के सवाच शे बजए जी सवाल पूँछे गुदू जी जैसे किष्णा बेटा जैसे किष्णा बेटा आपकी जनमकॉंडी के अंदर आपके दामपत्य घर में सब्तम भाव में जो है वो शानी बैठावाई वो भी मंगल के गर में शतूराशी में निश्य तोर पे कहीं न कहीं दामपत्य सुख में वो थोड़ी सी कमी कर सकता है लेकिन कुछ सरल से उपाय आपके दामपत्य जीवन में भारी परिवर्तन ला सकते हैं शायद मैंने आपको पहले भी बताया था हमें वापस एकफ बार बता देता हूँ यदी आप अपने पती के साथ अभी रह रहे हैं तो रात को सोते समय अपने सिरहाने के नीचे आपको कपूर की टिक्या रखनी है और अपने पती के सिरहाने के नीचे सिंदूर रखना है प्राते काल उटके इस नाना दिसे निवरत होके वो सिंदूर आपको अपनी मांग में बढ़ना है कपूर की टीके बैडरूम में जलानी है 40 दिन ये उपाय करना है और उसके पशाद में आपको बहुत मेजर रूप से आपको परिवर्दन देखने को मिलेगा शुकरवार के दिन साबुदाने की खीर बनानी है माताजी के भोग लगाना है थोड़ी खीर का पशाद आपको ग्रहन करना है थोड़े आपके पती को ग्रहन करवाना है और यदि आप अलग-अलग रह रहे हैं तो अभी फिलाल मान के चली कि सितंबर 2015 तक का जो समय है वो थोड़ा सा दिक्कत वाला समय है उसके पशाद में निशित तोर पे आपके विवाई जो जीवन है वो सुख में हो पन्दी जी यहाँ पर अंतिम राशी के बार में बात करेंगे कि मकर कॉंग और मीन राशी वालों को क्या करना है अपने दिन को बहतर बनाने के लिए मकर राशी वाले जो हमारे दर्शक है आर्थिक डस्टी कौन से आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा आज आपको अपने कर्म पर विश्वाश रखते वे काम करना है आज के दिन की सफलता के लिए बज़र्गों का दिल न दुखाने के संकल्प के साथ दिन की शुरुवात कीजीगा पूरा दिन अच्छा गुजरेगा अगली जो राशी हो है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वाले जो हमारे दर्शक है आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा वयपार में लाबडायक बड़े सौधे प्राप्त होंगे सरकारी कारियों में आ रहा ही बाधाएं खत्म होगी महतपूंट कारे जो आज हैं उनके उपर पूरा दियान दे आज के दिन की सफलता के लिए बैल को गोड़ और हरी सब्जे वश्य खिलाइए पूरा दिन अच्छा गुजरेगा अंतिम जो राशी वो है मीन राशी मीन राशी वाले जो हमारे दर्शक के कारे शेत्र में आज आपको लाब होगा वयपार में लाबडायक सौधे मिलेंगे दिन ओवर ओल आज आपका अच्छा रहेगा दर्शक आपको अपने मन में आते आलस के भाव को नियंतर में रखना होगा आज के दिन के सफलता के लिए पक्षियों को गेहुं चामल अवश्य खिलाएगा निश्य तवर पर दिन अच्छा गुजरेगा दर्शक आए अंत में जान लेते हैं आज का पावर मंतर भी यदि आप जिन्दगी के सबसे कठिन समय में से गुजर रहे होगा आपके सामने जीवन मरन का प्रश्न बना हो तो आज मैं आपको एक ऐसा मंतर बता रहा हूँ गूगल, दूप, दीब, ट्रजलित करें उनके समक्ष और इस मंतर का रुद्राक्ष की माला से 108 बार लालासन पर बैठ कर इस मंतर का जाप करें वगौणशी अनमान जी के पतिमा की और मुख करके स्मरंट करें मंत्र जाप एसमेरण के बाद वगवान शीयनमान जी की आर्ति करें, शर्माप्रा प्रार्थना में शनी, पीड़ा और संकटों से रक्षा की कामना करें इसके साथ ही प्रशाथ बाटे और स्वेम भी घ्रेंड करें, आर्ति के करें उसके इस उपाय से इस मंत्र जाब से निश्यत तौल पे सभी कस्टों से आपको मक्दी मिली है। दर्श को उमीद करते हैं कि हमारे कारिगरम आपको जरूर पसंदाया होगा। पन्यजी स्टुडू में आने के लिए बहुत भूट धनिवाद आपका। आप सभी का आज का दिन मंगल में हो शुबू जैशे किशना जैमाता की जैशे लिए। दर्श को अपनी परिशानियों का समाधान करने के लिए आप कॉल के साथ साथ बेर भी कर सकते हैं। इमेल आइडिया प्री टीवी स्क्रीन पर गुड़ लग टिप्स at firstindianews.com कल आप से फिर मिलेंगे तब तक के लिए दीजे इजाजब नमस्कार